नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV, मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य।
और मैं हूं ऋतु बिष्ट और आज हम बात करेंगे श्वेता यहाँ पर जिस तरह से मामले यहाँ पर बढ़ रहे हैं रेप के और बलात्कार के।
महिला उत्पीड़न की बात हो, सेक्सुअल हैरेसमेंट की बात हो, क्योंकि Priyanka_Reddy का मामला जो है वो अभी इस वक्त उभर कर सामने आया है।
बिल्कुल हम्म हम्म
और वहीं आपको बता दें, Shamshabad में ही एक दूसरा केस भी देखने को मिला। Shamshabad में ही एक और महिला को जला दिया गया, उसी जगह पे एक और महिला को जला दिया गया।
हम्म उसी जगह पर। हम्म हम्म
अभी तो उस पर हम जा ही नहीं रहे, हम सिर्फ Priyanka_Reddy की बात कर रहे हैं कि जब इस तरह के मामले सामने आते हैं तो सवाल उठता है कि पुलिस कर क्या रही है।
हम्म हम्म हम्म
हमारी पुलिस, हमारी सरकार जो महिला सुरक्षा की बात करती है, देश की आधी आबादी हम हैं, कितने कानून बना दिए गए, Nirbhaya कांड आपको याद होगा, उसके बावजूद इस तरह के केसेस क्यों बढ़ रहे हैं? तो सीधा सीधा सवाल मेरा तो कानून से है और सरकार से है कि तमाम सरकार रोटियां सेकती है, महिला सुरक्षा की बात करती है, लेकिन उसके बावजूद ये केसेस कैसे बढ़ रहे हैं। ये पक्ष मैं रखूंगी कि आखिर सरकार और हमारी कानून व्यवस्था क्यों यहां लॉ का फेल्योर हो जाता है।
हम्म
रितु, आप क्या पक्ष रखेंगे?
बिल्कुल, मैं पक्ष रखूंगी सामाजिक पक्ष यहाँ पर, क्योंकि हम हर बात टाल मटोल करके सिर्फ कानून पर, सरकार पर यहाँ पर नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ मामलों को देखा जाए तो ये अपनी भी जिम्मेदारी होती है, सामाजिक जिम्मेदारी होती है कि हम उन मामलों को लेकर मोमबत्तियां लेकर तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन कल अगले दिन हमारी सोच क्या, उस पर कोई फर्क पड़ता है या नहीं। इसी को लेकर हमारी डिबेट, ये जो चर्चा है, पक्ष विपक्ष हम यहाँ पर तैयार रखेंगे, लेकिन उससे पहले इस रिपोर्ट पर आप नजर डालिए।
मैं अकेले इस गर्ल के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रही हूँ।
हैदराबाद में हुए गैंगरेप और फिर हत्या ने देश को हिलाकर रख दिया है। इस भयानक अपराध के बाद Priyanka_Reddy के दोषियों के खिलाफ हैदराबाद में आवाज बुलंद हो रही है। हैदराबाद में लोगों ने सड़क पर उतरकर सरकार पर सवाल उठाए तो इस वारदात की आंच दिल्ली के गलियारों तक भी पहुंची। दिल्ली में भी एक लड़की का गुस्सा फूटा और लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर संसद भवन के सामने अपना दर्द बयां करने के लिए पहुंची। लेकिन शांति और सेवा और न्याय का दम भरने वाली हमारी दिल्ली पुलिस उस लड़की के साथ दरिंदगी पर उतर आई। हाथ से वोट छीन लिया, लड़कियों के लिए उठ रही उस आवाज को भी बंद कर दिया।
मैं rapecases सुन सुन के थक गई हूँ,
अच्छा,
इसलिए प्रोटेस्ट कर रही थी।
तो आप किससे सवाल करना चाहती हैं?
गवर्नमेंट। अब मैं अपनी सेफ्टी पूछना चाहती हूँ, मेरी सेफ्टी क्या है?
और सब।
कल मैं भी ना फीकी मिलूं उस लड़की की तरह।
Priyanka_Reddy के साथ हुई दरिंदगी की वारदात की आंच ने दिल्ली को सुलगाना शुरू कर दिया है। इस सब के बीच सवाल ये उठता है कि कब तक बेखौफ भेड़िए बेटियों की आबरू को यूं ही लूटते रहेंगे और कब तक बेटियां डर की बेड़ियों में जकड़ी रहेंगी। Bureau report, R9 TV।
तो रितु, देखा आपने अनु दुबे, ये वो लड़की है जिसे ये डर लगता है।
हम्म
उसने Priyanka_Reddy की जब खबर पढ़ी तो वो सिर्फ ये प्रोटेस्ट कर रही थी कि मैं क्या अपने घर में, अपनी कंट्री में सेफ फील नहीं कर सकती।
हम्म
और पुलिस ने पता है क्या व्यवहार किया। यही हम यहाँ पे सोचते हैं कि इतने कानून बना दिए जाते हैं, Nirbhaya कांड के बाद कानून बने और हम कहते हैं कि हम संवेदनशील हो रहे हैं और शायद ये कानून हमें मजबूती प्रदान करेंगे, लेकिन लॉ का फेल्योर है कि एक पुलिस वाले तीन तीन कांस्टेबल, महिला कांस्टेबल उसे घेर लेते हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसने शिकायत की कि मुझे नाखून दबाया गया, मेरे साथ बदसलूकी की गई, उसे ही टॉर्चर किया जा रहा है। अनु, एक लड़की जो सिर्फ अपनी सुरक्षा की बात कर रही है कि क्या मैं अपने घर में, अपनी कंट्री में सुरक्षित हूं, इसका जवाब चाहिए, तो उसे पुलिस वाले ऐसे टॉर्चर करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए श्वेता, हम इसको पूरा सपोर्ट करते हैं, मैं भी इसे सपोर्ट करूंगी कि अगर आप खुद फील सेफ नहीं करते हैं तो आप उसके लिए आवाज उठाइए। और यही मेरा कहना है कि आखिरकार समाज अपने लिए आवाज क्यों नहीं उठाता, क्यों ये इंतजार करता है कि यहाँ पर जब पुलिस आएगी तब कार्रवाई होगी, तब यहाँ पर rapecases दर्ज होंगे, ये होगा वो होगा। आखिर क्यों हम अपनी जिम्मेदारी को कहीं ना कहीं यहाँ पर भूल जाते हैं।
नहीं, आप समाज ने तो आवाज उठाई रितु, अनु तो गई, वो कुछ नहीं कर रही थी, बस तख्ती लेकर बैठी थी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन वो लड़की जब बैठी है एक तख्ती लेके, ना वो किसी तरह का वॉयलेंस कर रही थी, ना वो किसी तरह का अग्रेशन दिखा रही थी, लेकिन पुलिस का ये व्यवहार, तख्ती छीन ली गई, उसे थाने में ले गया गया, बातचीत करने की कोशिश, आप उसका समझिए कि किस मेंटल ट्रॉमा से वो गुजर रही है। तो यहाँ पर अगर आप कह रही हैं समाज ने अपनी जिम्मेदारी निभाई, एक अनु खड़ी हुई, शायद उसके साथ एक रितु और एक श्वेता भी खड़ी हो जाती, लेकिन फिर पुलिस की जिम्मेदारी बनती है।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन यहां देखिए प्रशासन क्या कर रहा है, क्या सरकार इस खबर को नहीं देख पा रही है? एक लड़की जो अपनी सुरक्षा मांग रही है, कहां है गवर्नमेंट, कहां है विपक्ष, कहां अभी शीतकालीन सत्र चल रहा है, क्या Priyanka_Reddy पर बातचीत नहीं होनी चाहिए थी?
बिल्कुल
लेकिन हमने देखा कि बातचीत किस पर हो रही है, साध्वी प्रज्ञा पर बातचीत हो रही है, ड्रामा हो रहा है।
बिल्कुल। साध्वी प्रज्ञा ठाकुर पर बात हो रही, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये तो पॉलिटिकल पार्टीज का एजेंडा है कि आप देश की आधी आबादी बताइए, लेकिन उनके बारे में कह दो भैया हमने कानून बना दिया, लेकिन उन कानून का पालन करने वाले पुलिस उस तरीके से ना सेंसिटिव है, और इसीलिए ये लॉ का फेल्योर, मैं लॉ का फेल्योर मानती हूँ।
हम्म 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 बिल्कुल। देखिए, ये सिर्फ महज कुछ केसेस में हम बोल सकते हैं, हर एक केसेस को इस तरह से नहीं देखा जाता है। अनु का जो केस है वो सही है, जो हैदराबाद में मामला हुआ है उसके खिलाफ यहाँ पर लोग भी उतर रहे हैं और आवाज लगा रहे हैं, लेकिन ये आवाजें अब क्यों उठ रही हैं? हर आवाज तब क्यों उठती है जब कोई बलात्कार हो जाता है, जब ऐसा कोई केस सामने आ जाता है।
देखिए, अगर समाज को हमें बदलना है, अगर हम कहते हैं कि हमें अपनी कैंडल उठानी है और उसको न्याय दिलाना है, तो न्याय कैसे शुरू होगा? आप अपने घर से इसकी शुरुआत करिए, आप अपने शहर से शुरुआत करिए, अपने राज्य से शुरुआत किए, और फिर अगर हम कहते हैं ना कि हमें देश को बदलना है, देश की सोच को बदलना है, देश को एक ऊंचाइयों पर ले जाना है, तो कहते हैं उसको अगर अप्लाई करवाना है तो आप अपने से पहले से अप्लाई कराइए। तो इस केस को अगर उसको देखा जाए वो अलग हो जाता है बिल्कुल।
लेकिन ऋतु, उन माँ बाप उन लड़कियों का क्या, अगर एक माँ बाप कहते हैं कि मैंने अपने सिटीजन होने के सारे राइट्स एंड ड्यूटीज निभाए हैं, उसके बावजूद मेरे बच्चे सेफ नहीं हैं।
हम्म
कई ऐसे अभी इलाके हैं ऋतु, ये तो मामला जो सामने आ गया, लेकिन रूरल एरियाज में आप चले जाइए, कई जगह ऐसे मामले हैं जहां गांव के लोग ही मिलकर इन मामलों को दबा देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर कोई आवाज उठाकर पुलिस स्टेशन पहुंच भी जाए, थाने पहुंच जाए, तो वहां पे थाने वाले भी जाके गांव वालों से बात करते हैं और मामले को रफा दफा करा देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये एटीट्यूड क्या पुलिस का होना चाहिए? क्या वैसे दरिंदों को यहाँ पे प्रोत्साहन नहीं मिलता कि वो आज गांव में कर रहे हैं, कल वो शहर में आके अगर ऐसी लड़कियों, और मानसिकता देखिए, सोच क्या होती है कि छोटे कपड़े पहन रखे थे, ये तो पुलिस वाले भी कई बार बोलते हैं लड़कियां जो है छोटे कपड़े पहन रखी थी, लड़कियां जो है ड्रिंक करती हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये क्या बात हो गई साहब? अगर किसी ने छोटे कपड़े पहन रखे, अगर मैंने ड्रिंक कर रखा है तो किसको राइट मिल जाता है आप रेप कर दीजिएगा। यहाँ साफ तौर पर कहीं ना कहीं कानून की एक कमी दिखती है कि आपने कानून संसद में बैठ के बना दिए, लेकिन उसका एग्जीक्यूशन ग्राउंड पर क्या हो रहा है वो जीरो लेवल पे हो रहा है।
हम्म
अगर लॉ अपने आप में काम करे सही तरीके से तो केसेस बढ़ेंगे नहीं, मैं ये नहीं कहती खत्म हो जाएंगे।
हम्म। देखिए, एक ये ठीकरा जो है हम शायद कानून पर नहीं फोड़ सकते हैं, जैसा कि मैं शुरू से बात कर रही हूँ कि आप जिम्मेदारी हमारी है। आपने जैसे गांव देहात का यहाँ पर जिक्र किया, ऐसा नहीं है कि ये जो मामले हैं शायद गांव देहात में ही कहीं ना कहीं दबकर रह जाते हैं। अगर आप किसी अच्छे मेट्रो सिटीज में भी आएंगे, वहां पर भी ऐसे बड़े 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 केसेस होते हैं जो रफा दफा किए जाते हैं पैसे लेकर। लेकिन अगर हम गांव देहात की यहाँ पर बात करें तो देखिए कहाँ से होता है। क्या आप अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे रहे हैं? वहां तो पढ़ाई के लिए भी नहीं भेजते हैं। जब एजुकेशन ही नहीं मिलेगी, सेक्स एजुकेशन ही नहीं मिलेगी, तो कैसे कोई बच्चा समझेगा और क्या समझेगा? वहां पर तो पूरा परिवार ही होता है, पूरा कस्बा है। अगर आप यहाँ पर देख लीजिए तो कहा जाता है कि 5 जो गांव होते हैं आपके आसपास के, वो पूरा परिवार कहलाया जाता है। उसमें बेटियां जो होती हैं वो अपनी बेटियां होती है, बहू जो उनकी होती है वो अपनी बहू होती है। तो ऐसे में आप कैसे इसको चीजों के ये ले सकते हैं कि जो गांव में जो जिस तरह के केसेस आते हैं उन पर एक्शन नहीं लिया जाता है। पहले अगर एक्शन शायद घर में ले लिया जाता, जो चाचा है जो ताऊ है, अगर वो इस तरह का व्यवहार नहीं करता तो कानून के तो लाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। श्वेता,
आप ये कहना चाह रही हैं कि कहीं ना कहीं ये जो सोच है, ये जो रेपिस्ट है या सेक्सुअल हैरेस करते हैं या महिला उत्पीड़न करते हैं या कोई भी महिलाओं को छेड़खानी करते हैं, ये कहीं ना कहीं समाज के ऊपर की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने बच्चों को करेक्ट करें,
बिल्कुल एजुकेशन दे, उसको लेकर समझाए।
वो अपने लड़कियों को सिखाएं। चलिए, ये समाज की जिम्मेदारी, जवाबदेही बनती है, लेकिन ये वही समाज है जब यहाँ हम नहीं कह सकते हैं ऋतु कि सब घर में इस तरह के केसेस हो रहे हैं, लेकिन कुछ केसेस निकल कर आते हैं, कुछ रजिस्टर्ड होते हैं, कुछ चीजें जब कानून की नजर में आ जाती है तो कानून बना किस लिए है?
हम्म हम्म
कानून इसीलिए बनाए गए हैं। ड्यूटीज, फंडामेंटल ड्यूटीज और फंडामेंटल राइट्स क्यों लिखा गया है कॉन्स्टिट्यूशन में कि अगर हमारे कुछ राइट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें कुछ अधिकार दिए हैं, तो कुछ ड्यूटीज भी हमें निभानी है, और अगर हम अपनी ड्यूटीज नहीं निभाएंगे तो लॉ एक्शन लेगा। यहां पर जब ये दिख रहा है कि अब रेप के केसेस ब्रूटली, हम कह सकते हैं कि Nirbhaya कांड के बाद ये भी देखिए, रेप तो छोड़िए, जला दिया गया जिंदा Priyanka_Reddy को।
बिल्कुल।
और जहां एक लड़की सिर्फ अपनी सुरक्षा की मांग कर रही है कि क्या मैं सुरक्षित हूं, सरकार मुझे गारंटी दे सकती है, तो दबाने कुचलने की देखिए किस तरीके से यहां कोशिश की गई है पुलिस की तरफ से। ये व्यवहार रखेंगे पुलिस। कल हम और आप अगर जाते हैं, क्योंकि हम मीडिया से हैं तो शायद केस रजिस्टर भी कर लिया जाए, लेकिन अगर एक सिंपल, अगर हम इस पे एक सर्वे करा लें और हम अपनी आइडेंटिटी छिपा के चले जाएं तो हमें भी इस तरीके का व्यवहार झेलना पड़ेगा और शायद हमारे ऊपर आरोप भी लग जाए कि आपने ऐसे कपड़े पहन रखे हैं, आप इतनी खुली विचार की हैं।
चलिए कुछ केसेस को श्वेता, कुछ केसेस को हम ऐसे मान लेते हैं शायद पुलिस वाले ही उसको रजिस्टर्ड नहीं करते होंगे, लेकिन क्या आप इस बात से वाकिफ नहीं रखती?
कुछ नहीं ऋतु, कई केसेस हैं, कई केसेस रजिस्टर, क्योंकि ये
चलिए कई केसेस ले लेते हैं, लेकिन क्या आप इस बात से वाकिफ नहीं रखती कई केसेस लड़कियां खुद यहाँ पर दाखिल नहीं कराती हैं? क्या उनमें आत्मविश्वास की कोई कमजोरी नहीं है यहाँ पर कि जिसके चलते जो उनके साथ गुनाह हुआ है उसका उन्हें न्याय मिले और जो आरोपी है वो दंडित हो? क्या ये कमजोरी नहीं है लोगों में? क्या एक लड़की में कमजोरी नहीं है कि उसके साथ जो अन्याय हुआ है उसके लिए वो आवाज उठाए? वो बंद रह जाते हैं, माता पिता रोक देते हैं कि नहीं, अगर आप बोलेंगे तो नाक कट जाएगी, मत बोलिए, रिश्ते नहीं आएंगे आपके लिए। तो ये क्या ये एक वो नहीं है कि हमें अपनी सामाजिक जिम्मेदारी नहीं निभा पा रहे हम?
तो ऋतु, अगर सरकार इस पर कोई स्टेप ले, अगर सरकार हमारे को पुलिस को सेंसिटिव करे, अगर जो सेल बनते हैं, विमेन सेल बनते हैं, या हर थाने में इस तरह के महिला अधिकारियों का, हालांकि होती है महिला अधिकारी, लेकिन उन्हें भी शिक्षित करने की जरूरत है कि उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या होना चाहिए, उनके शब्दों का चयन क्या होना चाहिए, क्योंकि हार्डकोर क्रिमिनल से जब आप ट्रीट कर रहे होते हो तो आपके शब्द अलग होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और आपने भी सुना है पुलिस वाले किस लैंग्वेज में बात करते हैं। एक रेप विक्टिम जब वो बता रही होती है, ऋतु मैंने देखा है कि रिकॉर्ड जब अपना स्टेटमेंट करा रही होती है तो ऐसी ऐसी चीजें पूछी जाती हैं, ऐसी ऐसी चीजें आप यकीन नहीं मानिएगा, वहां पे जो पूछ रहे होते हैं अधिकारी बैठे होते हैं, महिला अधिकारी के प्रेजेंस में ही होता है, वो खुद भी कहते हैं कि आप देखिए कंफर्टेबल नहीं होइएगा, लेकिन इन सवालों का जवाब देना होगा, उन्हें लिखना होता है।
हम्म
उन सवालों को जब आप सुनिएगा नहीं ऋतु, तो आप अंदर तक कांप जाइएगा, आपके साथ ऐसा लगता है कि दोबारा वही घटना हो रही है। तो ये क्या हमें लॉ में ये चेंजेस करने की जरूरत नहीं है? उन सवालों के जवाब दे, कौन ऊपर कौन नीचे, क्या था, क्या पोजीशन, किस वक्त किस आपने क्या पहन रखा था, इतने माइन्यूटली डिटेल्स होते हैं ऋतु।
बिल्कुल जरूरत है, बिल्कुल जरूरत है।
कोई भी इंसान ना थर्रा जाए, कांप उठे कि वो घटना दोबारा आपके साथ घट रही है। एक बैठा अधिकारी ये पूछ रहा है और मुझे समाज के सामने ये बताना पड़ रहा है कि उस दिन उस वक्त शायद हम सोचना भी नहीं चाहे। तो ये किसकी जिम्मेदारी बनती है? क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं बनती है कि एक रेप विक्टिम है या एक महिला उत्पीड़न का शिकार हुई है, उसके साथ किस तरीका का व्यवहार हो, आपके क्वेश्चंस क्या हो, आपकी चीजें क्या हो?
हम्म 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 बिल्कुल ये बदलाव होना चाहिए। और मैं ये फिर से कह रही हूँ कि हर एक चीज को हम सेम करके यहाँ पर तोल नहीं सकते श्वेता। हम मान लेते हैं कुछ जगहों पर, जैसे कि गांव देहात का पहले भी जिक्र किया, वहां पर इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, सवाल होते हैं और कहीं ना कहीं टाल मटोल करके वो खत्म कर दी जाती हैं, दर्ज नहीं की जाती है। लेकिन हर बार इस चीज को हम शायद आगे नहीं रख सकते। जैसा कि आप यहाँ पर जिक्र कर रही हैं कि किस तरह से सवाल पूछे जाते हैं यहाँ पर। अगर आप आत्मविश्वास के साथ हैं कि जो हुआ है वो गलत हुआ है और न्याय मिलना चाहिए, हालांकि जो प्रक्रिया है, पूरी प्रक्रिया है, उसमें बदलाव आना चाहिए, वो जरूरी है। लेकिन अगर प्रक्रिया का मैं सामना नहीं कर सकती, इससे ये तो नहीं कि मैं पीछे हट जाऊं, मैं अपने खिलाफ जो अन्याय हुआ है उसको सामने लाऊं और न्याय की गुहार लगाऊं। सिर्फ सवालों से पीछे तो नहीं भाग सकते, वो प्रक्रिया सही होनी चाहिए, कानून है उसको अपनी प्रक्रिया सही करनी होगी। लेकिन कानूनी प्रक्रिया से गुजरने के डर से क्या मैं चुप हो जाऊं?
नहीं तो फिर आप ये कहना चाह रही हैं कि लड़कियां या तो बैकआउट कर जाती हैं या परिवार वाले उन्हें कहीं ना कहीं उनका ब्रेन वॉश कर देते हैं कि एक बार तो तुम्हारे साथ ये घटना हो गई, अगर तुम समाज में ये बातें फैलेंगी तो कहीं ना कहीं आप ये कहना चाह रही हैं कि समाज की एक जिम्मेदारी बनती है कि आप इन चीजों को बाहर लाइए, आप केसेस रजिस्टर कराइए।
हम्म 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 बिल्कुल। अब आप एक एग्जाम्पल ही ले लीजिए, अगर कोई रेप विक्टिम होता है, आपने देखा होगा उसके साथ ऑफिस में कैसा व्यवहार किया जाता है, उसके साथ सोसाइटी में कैसा व्यवहार किया जाता है। अगर हम इसे भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा कुछ हो, अगर हम आपके साथ ऐसा व्यवहार करें तो अलग थलग महसूस करेंगे, शायद आप अपने आप को कोसेंगे कि मेरे साथ क्या हो गया, आखिर मैं ही क्यों यहाँ पर। अगर हम ऐसा व्यवहार करें ही ना और आपको प्रेरित करें तो ये क्या ये समाज की तरफ से एक अच्छा कदम नहीं होगा?
नहीं, समाज की तरफ से, समाज की तरफ
क्या ऐसे केसेस फिर दबने के बजाय सामने नहीं आएंगे? फिर क्या वो कानूनी प्रक्रिया और मजबूत नहीं होगी?
नहीं, समाज की तरफ से वाकई में कदम उठाना चाहिए, क्योंकि मेरा भी मानना है कि कहीं ना कहीं ये एक सोच है।
हम्म
अगर कोई रेप करता है तो उसके दिमाग में क्या चल रहा है हम नहीं सोच सकते, क्योंकि वो भी किसी का बाप, किसी का भाई, किसी का चाचा, किसी का ताऊ है।
हम्म
तो उसके बावजूद वो अपने घर में एक इमेज रखता है, उसके बावजूद वो घर के बाहर जा रहा है और वो रेप कर रहा है।
हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं समाज को अपने चौकीदार का रोल निभाना चाहिए।
हम्म
लेकिन जब समाज से ऊपर की ये बात उठ गई, जब केस हो चुके हैं, उसके बाद क्या? अगर कहते हैं ना, ये हमारे गृह मंत्री ही हैं और ये हमारे नितिन गडकरी ने जिस तरीके से कहा था कि जब ट्रैफिक रूल हार्ड नियम बने थे, तो आपको याद होगा कि ट्रैफिक रूल बनने के बाद जब इतने चालान कट रहे थे और हम लोगों ने भी दिखाया था कितनी अफरा तफरी का माहौल था, उस वक्त नितिन गडकरी ने क्या, डर होना जरूरी है।
हम्म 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 जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये डर कहां चला जाता है? Nirbhaya कांड के बाद ये क्यों एक प्रीति रेड्डी को जलना पड़ा, क्यों एक अन्नू दुबे को मांगना पड़ रहा है कि मेरी सुरक्षा कहां है? तो क्यों नहीं नितिन गडकरी ये कहते हैं कि डर होना जरूरी है, फांसी मिलेगी, ये कानून क्यों नहीं बनता? क्यों ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात मान लेते हैं, या क्यों ये कहा जाता है, क्यों रेप को आज भी इतना माना जाता है कि हाँ भाई ठीक है गलती है, लेकिन अगर आप इसको मानते हैं संवेदनशील मामला तो दीजिए ना। कई कई जगह आप देखिए, कई देशों में बहुत हार्ड पनिशमेंट है और शायद ये वजह भी है कि वहां rapecases खत्म नहीं हुए हैं लेकिन कम है।
बिल्कुल, उदाहरण भी है चीन का, हम जिस तरह से जिक्र करते हैं उसमें एक बार एक लड़की के साथ वो रेप हुआ, वो निशंस जिस तरह से वो घिनौनी वारदात की, उसमें एक जिक्र किया गया था, मैं अभी भी पढ़ रही थी, 30 घंटे के भीतर वहां पर न्याय कर दिया गया है। क्यों न्याय किया गया? क्योंकि जो वहां के राजा थे वो मौके पर सामने आए और लोगों ने भी उनका साथ दिया। कहते हैं ना, एकता में ही बल होता है। यहाँ पर अगर आप एक साथ मिल जाएंगे तो शायद वो न्याय प्रक्रिया और भी यहाँ पर मजबूत हो जाएगी। अब आप जैसे कह रही हैं, अब जैसे देखिए कानून बनाया गया है, कानून एक
तब तो सबसे ज्यादा तो जिम्मेदारी पॉलिटिकल पार्टीज की बनती है। अब देखिए, आप अपने लिए तो रातों रात कोर्ट पहुंच जाते हैं। अब आप रितु, महाराष्ट्र की राजनीति आपने देखी, रातों रात जब बीजेपी से पूछा भी गया कि भाई कब कमेटी बनी, कब आपने फिर से कैबिनेट की बैठक हुई, क्योंकि जिस तरह से प्रेसिडेंशियल रूल लगा था उसे हटाने के लिए भी एक कैबिनेट की बैठक होती, वो सारे प्रोसेस धरा का धरा रह गया।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
हम और आप उठे और ब्रश कर रहे थे तो खबर मिली कि भाई शपथ ग्रहण हो गया।
हम्म हम्म
ये कैसे हो जाता है भाई? और जब एक Shamshabad में एक Priyanka_Reddy जलती है, उसके बाद फिर किसी और केसेस के लिए आप इंतजार करते हैं, क्यों?
हम्म बिल्कुल। देखिए, नजरअंदाज ये ऐसा शब्द है कि आपके साथ कुछ भी हो रहा है ना, अगर आपको शायद वो गलत लग रहा है तो आप उसे नजरअंदाज कर देंगे, अगर आपके पास साथ अच्छा हो रहा है तो आपको शायद उसे 1-1.5 महीने तक यहाँ पर घुमाएंगे। आपने कानून की बात यहाँ पर करी, कानून बनते हैं, आखिरकार क्यों वो चीजें पूरी तरीके से नहीं हो पाती? शायद हम और आप ही हैं जो फॉलो नहीं कर पाते।
जी,
Priyanka_Reddy अपने ऑफिस से निकली, वक्त क्या हो रहा था उस वक्त में, क्या ऑफिस की जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि उसको छोड़ा जाए, घर तक जिम्मेदारी दी जाए? यहाँ पर कानून बनता है। 2012 में जिस तरह से Nirbhaya के साथ वो कांड हुआ, उसके बाद यहाँ पर स्ट्रिक्ट एक्शन दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि कोई भी अगर महिला है, ऑफिस जाती है, बिल्कुल ऑफिस जाता है, तो क्या ये जिम्मेदारी ऑफिसेस की नहीं बनती कि वो अपनी महिला कर्मचारियों के प्रति यहाँ पर संवेदन रहे और उनको प्रेरित करे?
विशाखा गाइडलाइंस की आप बात कर रही हैं कि विशाखा गाइडलाइंस में
आप क्यों उन्हें एकदम क्यों इतना टाइट कर देते हैं, क्यों इस तरह से आप उन्हें कमजोर कर देते हैं कि मजबूरी है कि नहीं आपको ऑफिस आना है और टाइम शेड्यूल।
ये तो आप मेट्रो सिटीज की, ये तो मेट्रो सिटीज की बात कर रही है रितु, ये तो आप मेट्रो सिटीज की बात कर रही है।
ये तो फिर यही हुआ कि ऑफिस अपनी जिम्मेदारी नहीं पूरी कर सकता है। यही बात हो रही कि समाज अपनी आखिरकार जिम्मेदारी क्यों नहीं कर रहा है, कानून का पालन ऐसे ही नहीं हो रहा है।
नहीं, ज्यादातर नहीं, ये तो मेट्रो सिटीज की बात कर रही हैं। उनकी बात क्या करेंगी कि जब छोटी बच्चियों के साथ इस तरह के केसेस होते हैं, गांव कस्बों में देख लीजिए, जो शायद मीडिया में आ भी नहीं पाते, खबरों में सुर्खियां बन भी नहीं पाते, वहां देखिए कि वहां पुलिस का रोल अहम हो जाता है, वहां कानून का डर होना चाहिए।
ये तो फिर पुरुषों की जो मानसिक दुर्बलता है ना श्वेता, वही कह रहे हैं, मानसिक जो दुर्बलता है पुरुषों की वही मजबूत करना ही है। क्यों कहते हैं कि परिवार अपने बच्चों को जो संस्कार दे वो सही दे? क्यों हम सेक्स एजुकेशन की बात कर रहे हैं, क्यों हम ये बात कर रहे हैं कि महिलाएं जो हैं वो अपने बच्चों को समझाए। अगर वो लड़के को समझाती है तो उसके साथ उसको लड़की को भी समझाना होगा कि लड़के को ये समझाए कि किस तरह से आपको अपने आसपास, अगर आपका क्लास है, कॉलेज है, आपका अगर ऑफिस है, तो किस तरह का व्यवहार करना चाहिए। इसके साथ ही लड़की को भी बताना चाहिए कि अगर आप कहीं बाहर निकलती हैं तो आपका ड्रेसिंग सेंस क्या होना चाहिए, देश जैसा होता है वैसी वेशभूषा होती है, तो इसका ज्यादा ख्याल रखना चाहिए। और यही हो जाता है कि हमें अपनी सामाजिक जिम्मेदारी जो है वो सबसे पहले निभानी है।
चलिए, तो ऋतु आप अपना पक्ष जो रख रही हैं, आपका कहीं ना कहीं यही कहना है कि समाज को जिम्मेदार होने की जरूरत है और सोच बदलने की जरूरत है।
बिल्कुल पैरेलल चलना होगा।
लेकिन मैं यहाँ अपना इसी पॉइंट्स के साथ कंक्लूड करना चाहूंगी कि समाज की जिम्मेदारी बनती होगी, आप अपनी बातें रख दीजिएगा, लेकिन कानून अगर सख्त हो जाए, कानून की अगर सख्ती हो और हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो कहीं ना कहीं ये ठान लें कि हमारे यहाँ दोबारा Nirbhaya कांड जैसी चीजें नहीं होंगी, तो डर जो है वो कहीं ना कहीं कायम रहेगा और कोई भी इस तरह के केसेस करने से पहले सोचेगा।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
माना कि पूरी तरह से खत्म ना हो, लेकिन केसेस बढ़ेंगे नहीं, डाउन होंगे।
हम्म
तो पहले हमारे सिस्टम को बदलने की जरूरत है, हमारे पॉलिटिशियंस को बदलने की जरूरत है। जब ऊपर से बदलाव होगा तो ये धीरे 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 लोगों तक जाएगा और लोगों में डर कहीं ना कहीं बैठेगा, तो समाज में अपने आप बदलाव हो जाएगा।
हम्म
ऋतु,
बिल्कुल, तो सामाजिक जिम्मेदारी की मैं इसलिए बात कर रही थी क्योंकि देखिए कानून बन गए हैं, लेकिन उन कानून का पालन तभी होगा जब लोगों में कानून का डर होगा। शायद वो कानून का डर लोगों में खत्म हो गया है, अपनी जिम्मेदारी यहां पर खत्म हो गई है, इसलिए केसेस सामने। इससे सबसे अहम यहां पर जिम्मेदारी आप लोगों की बन जाती है कि सबसे पहले आप अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दें और ये बतलाएं कि डिफरेंसेस कितने होते हैं, और अगर आप बाहर निकल रहे हैं तो किसी लड़की को ऐसे निगाह से ना देखें कि कल को कुछ गलत उस लड़की के साथ हो जाए।
चलिए फिलहाल हमारे इस चर्चा में बस इतना ही। आप देखते रहिए R9 TV. नमस्कार।